दोस्तों दोद सेहत ली बहुत उलकारी है यह स्रीर नू ताकत बक्षता है अधे स्वास्त रखता है पर कई वरी गल त्रीक के नल पीता दोद स्रीर ली हानिकार्क भी हो जान्दा है आज दि इस वीडियो वेच आपाई ही गल करांगे कि यह जहिएं केडियां हलाता है जिनना दे अंदर दोद हनिकार्क हो जान्दा है सब तो पहला गल कर दे हैं दही बारे दही खान तो बाद दोद या दोद पीन तो बाद दही कदे नहीं खानी चाहीती इस नल पाचन के रिआ प्रवावित हुन है क्योंकि दोद दे अंदर लैक्ट 적 like acid अथे दही दे अंदर लैक्टिक असिड हुन्दा है दुञे दी पाचन के रिआ वकोवक्री होनकर करके Genau 3 खान नल पाचन के रिआ विच गडबडियाउं दी समावना बान जाती है दूज्जे नमबर ते गल कर दे हैं मच्छी खानतो बाद दुद नहीं पीना चाहिए दा जान दुद पीनतो बाद कदे मच्छी नहीं खानी चाहिए ती इस नौर स्रीर विच फूड पाइजनिंग हो जानती है बहुत सारे लोग कर नुए प्लेख खांदा है कि मच्छी खानतो बाद जे दुद पीता जावेता नमदी चमडी ते चट्टे दाग पैजानगे पर ए सोच बिल्कुल गलत है डाक्टरां दे मताबक इस ता दाग पैनल कोई सबंद नहीं है मच्छी खांतो बाद 25 ला इसलिए निदिती जान दी क्योंकि मच्छी दी तसीर गर्म होंदी है अते दुद दी तसीर ठंडी हंदी है गर्म तसीर वाली चीज दा ठंडी तसीर वाली चीज नल्स एकको समे सेवन करनल सद्रिन फ्यूड पाइसनिंग हो जान दी है इस तो बाद गल कर दें, खटे फाल खान तो बाद कदे दुद नहीं पीना चाहिएदा कटे फाल जिमें नेम्बू, संत्रा, माल्टा, किन्नू आद दे अंदर सिट्रीक एसट दी मात्रा पर पूर हुंदी है एही सिट्रीक एसट दुद नू पाढ़ के पनीर दे विच पदल देंदा है जिद दुद पीन तो बाद खादा जावे ता दुद साड़े में दे विच पाढ़ जानदा है ते उस तो बाद ही हाजम नहीं वो पाउंदा क्योंकि छोल्यां दी दाल दी तसीर करम हुंदी है चिस दी वजाकारन तो दुद खाजम नहीं हुंदा उमीद है दोस्तो आज दिये जानकरी तो अनुचंगी लगी हुएगी इस तरह नहीं हुद जानकरी प्रपूर वीडियो देखने में लिए साड़ा चैनल से अथ हम जाएव जुरूर सब्सक्राइब करो तानवाद